नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सब लोगों का Astro Tak चैनल में। मैं हूं प्रीतिका मजूमदार और रोज़ की तरह आप लोगों के सामने फिर से हाजिर हो गई मैं। आज जो आपको बताऊंगी ऊपरी बाधा के बारे में कुछ लक्षण बताऊंगी और उसको भी जल्दी से जल्दी कैसे ठीक किया जा सकता है, ऐसा ही आसान एक उपाय आपको बताऊंगी। ऊपरी बाधा के लिए घर में आ, घर में रुपया पैसा अचानक गायब हो जाते हैं। कभी-कभी ऐसे आप देखेंगे किसी के घर में अचानक आपके जो आ, सो, कोई रूपा की या सोना की कोई गहना गायब हो जाते हैं और बर्तन अपने आप टूटते गिरते रहते हैं। घर में अशांति फैला हुआ है, हर किसी के हर मेंबर्स के साथ लड़ाई झगड़ा होते रहना, अचानक घर में बदबू फैल जाना, ये सब ऊपरी बाधा का सिंबल होती है। ये जो जिस घर में इस तरह की चीज़ें होती है आप समझ जाएंगे उस घर में कुछ ऊपरी बाधा है, कुछ कुछ ना कुछ उस घर में नेगेटिविटी चल रही है जिसके वजह से इस तरह की सिंबल्स सामने आ जाती हैं। तो आ, आपको अभी आ, जो आ, कुछ उपाय मैं बताऊंगी आ, तो उसमें क्या होगा, ये चालीस दिन की ऊपरी बाधा को आपको जो प्रॉब्लम है उसको दूर कर करने वाले में से है। चालीस दिन में आपको ये अगर ऊपर ऊपरी बाधा हो उससे ठीक हो जाएगा। तो आप क्या करेंगे, नित्य प्रतिदिन सूर्यास्त के बाद जैसे जैसे सूर्य अस्त होगा उसके बाद नहाकर आप लोग साफ सुथरे धुले हुए कपड़े पहन के गाय का ताज़ा 200 ग्राम दूध आप लेकर उसमें 9 बूंद जो है उसमें शहद का डाल लीजिए और बिल्कुल छत पे चल जाना, जहाँ जिस घर में आप रहते हैं तो उसके छत पे जा पहले जाना और छत से लेकर सभी कमरों पहले तो पूरे छत पे आप छींटे दे देना, कोई फूल या अम्र आम की पत, जो पत्तियां हैं उस पत्तों से आप छींटे दीजिए। कोई फूल हो तो भी अच्छे है, या फिर आम के जो पेड़ में जो पत्तियां होती है, छोटी छोटी पत्तियां होती है, ये दो तीन पत्तियां आप ले लीजिए, उससे आप छींटा दीजिए। तो छत पे सबसे पहले छत पे छींटा दी, दी, दीजिए पूरे छत पे उस जो गाय का दूध और शहद जो मिला हुआ, नौ बूंद शहद जो मिला हुआ जो आपने बना के रखी है धुले हुए बर्तन में, जो उस बर्तन से छींटे देकर छत से लेके सीढ़ी से लेके आपके नीचे आ, आप जितने भी आपके रूम है, जितने भी कमरे हैं आपके, एक रूम, दो रूम, चार रूम या पांच रूम का कमरा है, सारे जगह पे आप छींटे दे देते देते नीचे आइए। सीढ़ियों से नीचे आके आप क्या करेंगे, जो आपके गेट है, आपके जो मेन गेट है, उस गेट के बाकी जो दूध बच जाएगा, जो बचा हुआ दूध है, उसको आप दाहिने तरफ, जो गेट के दाहिने तरफ आप बिल्कुल डाल दीजिए और डाल के घर में आके क्या करेंगे, कच्चा कोयला होते हैं, कच्चा कोयला ले लीजिए, एक स्टील की बर्तन हो, पीतल के बर्तन हो, या जो आपकी मिट्टी का कोई बर्तन हो, उसमें कच्चे केला कोयला के ऊपर गुग्गल, लुबान, हरमल सारे एक साथ आप जला के सारे घर में, मकान में, छत में और आपकी दुकान में धूना दीजिए। और धूना मतलब जो धुआं है वो धुआं आप सारी जगह पे, आपके घर के अंदर, छत के अंदर, रूम के अंदर, सारी जगह पे धुआं दीजिए। जो हरमल, गुग्गल, लुबान का जो धुआं है वो दीजिए। ऐसा आपको लगातार 40 डेज, 40 दिन आपको करना पड़ेगा। ऐसे करने से आप देखेंगे आपको जो घर का ऊपरी बाधा है उससे आपको बहुत आराम मिल जाएगा, उससे आपको बिल्कुल छुटकारा मिल जाएगा। इसके अलावा हर शनिवार किसी शमशान में जाकर 2 लीटर पानी आप लेकर आइए। उस 2 लीटर पानी घर आके आप एक बर्तन में, चाहे वो मिट्टी का बर्तन हो चाहे कांसे का, तो जो भी बर्तन है उस बर्तन में रख कर आपको उत्तर पूरब की जो ईशान कोण की दिशा है उस दिशा में उस बर्तन को रखना चाहिए। और शमशान की, जब शमशान में से पानी लेके आएंगे उसमें आप देखेंगे एक पीपल के पत्ते जो है वो उठा के तोड़ के आप लाई ला के अपने जो पिलो है, तकिया है, उसके नीचे आप रख दीजिएगा। और फिर अगले शनिवार जाके जो पानी आपने ईशान कोण में रखा बर्तन में, वो पानी आप डाल दीजिएगा शमशान में। और जो पीपल के पत्ते आपने पिलो के नीचे रखा हुआ है वो पीपल के पत्ते भी आप पीपल के पेड़ के नीचे रख दीजिएगा। ऐसा ही आपको 7 शनिवार, 7 शनिवार, 7 सैटरडे आपको करना पड़ेगा। इससे जो होगा, इससे आप देखेंगे ऊपरी बाधा, ऊपरी जो आपकी परेशानी है, घर में जो बदबू फैल जाती है, घर में अशांति है, घर में लड़ाई झगड़ा का जो माहौल है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। चलिए, ये तो आपने जान लिया ऊपरी बाधा हो तो आप क्या करें और क्या ना करें। ऐसे ही मैं आप, आपको हर रोज़ छोटे-छोटे टोटका और उपाय लेके आप लोगों के सामने हाजिर हो जाऊंगी और काला जादू लेके, साधना लेके हाजिर हो जाऊंगी। जब तक मुझे इजाज़त दीजिए और सब्सक्राइब कीजिए astro Tak चैनल को। नमस्कार।